दोस्तों नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल, आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों एक्टर सिंगर बनने में कौन कौन सी समस्या आती है, ये कौन कौन सी परेशानियां आती हैं, इस विषय पे दोस्तों मैं गुरु विपिन कुमार आज बात करना चाहता हूं। कौन सी ऐसी परेशानियां हैं जो एक एक्टर को रोकती है, उसको, उसको तकलीफ देती है, वो एक्टर नहीं बन पाता। कुछ तो ऐसी परेशानियां होंगी, कुछ तो ऐसी तकलीफ होंगी कि एक बिहार के भागलपुर का लड़का, एक उत्तर प्रदेश के बनारस का लड़का, एक पंजाब का लुधियाना का लड़का, राजस्थान, न जाने कितने राज्य, सारे लड़के मुंबई आते हैं एक्टर बनने। और कौन-कौन सी ऐसी परेशानियां जिससे एक्टर नहीं बन पाते। कुछ बातों को मैं बड़ी बारीकी से बताना चाहता हूं, चाहे तो ये आवाज आप रिकॉर्ड कर लेना। पॉइंट नंबर वन जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है आत्मविश्वास की कमी। जी हाँ दोस्तों, आत्मविश्वास की कमी। अगर आपके अंदर आत्मविश्वास नहीं है, अगर आपको लगता है कि बॉस आप ये काम नहीं कर सकते तो मत करो। लेकिन अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस है, थोड़ी सी भी इच्छा शक्ति है, सो मेंटल आपका जो हेल्थ है उसको स्ट्रांग करके, आत्मविश्वास को डेवलप करके मुंबई आए। यानी पॉइंट नंबर वन, आत्मविश्वास को डेवलप करें। पॉइंट नंबर टू, मुंबई आए। माता पिता से परमिशन लेके मुंबई आना ही पड़ेगा अगर आपको बॉलीवुड एक्टर बनना है। मुंबई आए, आने के बाद किसी ना किसी एकेडमी से जुड़े। कम बजट है कोई बात नहीं, आप हमारी एकेडमी से जुड़ सकते हैं। पॉइंट नंबर फोर, पैसे की दिक्कत है, समस्या है, कई सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं दोस्तों। आप part time full time job पकड़ सकते हैं, हमारी टीम आपको गाइड करती है बॉस, बहुत जरूरी है। उसके बाद है निरंतर, जैसे आप देखते हो कि नवाज ने क्या किया, अक्षय कुमार ने क्या किया, राइट, सोनू सूद ने क्या किया, उसी तरीके से लगातार ऑडिशन देते रहना और आगे मुंबई में बने रहना पड़ेगा दोस्तों। और जो आखिरी पॉइंट है सबसे इंपॉर्टेंट, वो है डिस्ट्रैक्शन, यानी आपको फोकस रहना पड़ेगा अपने काम के प्रति, अपने लगन के प्रति। ये कुछ बातें हैं जो आपको एक्टर बनाएंगे। सेम एप्लीकेबल होता है सिंगर के लिए। तो आप आए, जुड़े हमारे साथ कम से कम बजट में, सीखें, सबसे बेहतर बने। मैं गुरु विपिन कुमार आपका स्वागत करता हूं। नमस्कार, लव you all, जय हिंद, thank you so much, thank you, love you all.